हेलो नमस्कार साथियों, आज एक नए वीडियो और एक नए ऑफिशियल अपडेट के साथ आप सभी लोगों के साथ आ रहे हैं। साथियों, ये जो ऑफिशियल अपडेट मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर के आ रहा हूं, ये राजस्थान judicial services से लेकर के आ रहा हूं। जी हाँ साथियों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि फॉर्म निकल चुका है, अब उसका एग्जामिनेशन भी बहुत ही जल्द कंडक्ट होगा। उसी को कंसिडर करते हुए मैं आज आप सभी लोगों के लिए PREVIOUS YEAR PAPER लेकर के आ रहा हूं, जो कि rajasthan judicial services examination से रिलेटेड है। इसमें आज हम बात करेंगे 2013 के पेपर के बारे में कि कैसा आया था 2013 में जब एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया गया था। बाइलिंगुअल हम चलेंगे, दोनों लैंग्वेजेस में क्वेश्चन को हम यहाँ पे ऑब्जर्व करते हुए चलेंगे। कुछ क्वेश्चन को हम लोग हिंदी में पढ़ेंगे, कुछ क्वेश्चन को हम लोग इंग्लिश में पढ़ेंगे। तो लैंग्वेज बैरियर यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई भी इशू नहीं बनने वाला है। आइए एक एक क्वेश्चन से हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपके सामने शो हो रहा है, इसको थोड़ा सा मैं और जूम कर लेता हूँ जिससे कि आप लोगों को और बेहतर तरीके से यहाँ पे देखने का मौका मिले। देखिए, पहला क्वेश्चन जो यहाँ पे शो कर रहा है वो कह रहा है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा निर्धारित किया गया है कि राष्ट्रीय ध्वज को आदर एवं गरिमा के साथ फहराने का प्रत्येक नागरिक का संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक क के अंतर्गत मूलभूत अधिकार है। ये केस लॉ की बात कर रहा है। यहाँ पे 2013 की अगर हम बात करें तो 2013 में पहला जो क्वेश्चन हम लोगों से पूछा गया था वो केस लॉ बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन को ध्यान से समझिए। क्वेश्चन सिंपल ये कह रहा है कि उच्चतम न्यायालय ने के द्वारा एक केस का निर्धारण किया गया था और केस के निर्धारण में क्या कहा गया था, कहा गया था कि आप फ्लैग को होस्ट कर सकते हो, फहरा सकते हो, लेकिन किस तरह से आप फहराएंगे उसको पूरा का पूरा आप रिस्पेक्ट देंगे, पूरा का पूरा आदर एवं गरिमा के आदर एवं गरिमा के साथ आप क्या कर सकते हैं, झंडा को फहरा सकते हैं। आर्टिकल की अगर हम बात करते हैं कि ये कहां पे हमको देखने के लिए मिलता है, मूलभूत अधिकार है, कहां पर देखने के लिए मिलता है, तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के आर्टिकल नंबर 19 1 ए के अंतर्गत ये हमको देखने के लिए मिलता है। यहां पे कुछ केस लॉ भी हमारे सामने मेंशन किए गए हैं कि ये जो बात कही गई है कि झंडा फहराने का अधिकार सबको है, लेकिन आप झंडा कैसे फहराएंगे, आदर एवं गरिमा के साथ, आदर एवं सम्मान के साथ गरिमा झंडा को आप होस्ट करेंगे। ये बात किस केस लॉ में मेंशन किया गया है, क्या ये बात Kesavananda Bharati versus state of Kerala के मामले में कहा गया है? तो ऐसा तो कुछ नहीं कहा गया है Kesavananda Bharati versus state of Kerala. हाँ, बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट है हमारा Kesavananda Bharati versus state of Kerala की बात करते हैं। जब जब हम यहाँ पे बेसिक स्ट्रक्चर की बात करेंगे तब तब हमारे लिए ये केस लॉ इंपॉर्टेंट होगा, लेकिन इस क्वेश्चन के अकॉर्डेंस में ये केस लॉ यहाँ पे रिलेवेंट नहीं है, हमारा ऑप्शन ये नहीं होगा।
नेक्स्ट ऑप्शन के पास जाते हैं, कह रहा है अभया, अभय सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य के मामले में। तो ये जो क्वेश्चन हमारा पूछ रहा है, क्वेश्चन के अकॉर्डेंस में हमारा बी वाला भी आंसर यहाँ पे अप्रोप्रिएट नहीं होगा। हमारा नेक्स्ट ऑप्शन हम चेक करेंगे भारत संघ बनाम नवीन जिंदल के मामले में। आप कहेंगे कि ये इसका ऑप्शन होगा, मैं कहूँगा डेफिनेटली यही इसका करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा। क्यों? ये नवीन जिंदल की आप बात कर रहे हैं, जिंदल स्टील, जिंदल सरिया का आप लोगों ने नाम सुना होगा। जी हाँ साथियों, वही ये जिंदल कंपनी है और इसी जिंदल कंपनी के द्वारा क्या किया गया था, केस किया गया था। कहा गया था ये प्राइवेट कंपनी थी, ये प्राइवेट कंपनी अपने प्रतिष्ठान के ऊपर क्या कर रहा था, झंडा फहरा रहा था और झंडा पूरे के पूरे आदर एवं गरिमा के साथ फहरा रहा था। लेकिन कुछ लोगों ने ऑब्जेक्शन किया कि आप प्राइवेट संस्था हैं, आप अपने प्रतिष्ठान पे, आप अपने कंपनी पे झंडा नहीं लगा सकते। तो इन्होंने केस किया था, कहा था कि साहब मैं झंडे को फहरा रहा हूं आदर एवं गरिमा के साथ। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि नहीं, आप झंडे को फहरा सकते हैं और यही हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा। शबनम हाशमी बनाम भारत संघ के मामले में यह भी हमारा करेक्ट आंसर नहीं होगा। जो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पे मार्क किया जाएगा दोस्तों, वो सी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। और यही इसी तरह से हमारे एग्जामिनेशन में, हमारे प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में क्वेश्चन RJs में हमसे पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड की। क्वेश्चन नंबर सेकंड आप सभी लोगों से क्या कहना चाहता है? क्वेश्चन नंबर सेकंड यहां पे कह रहा है, यहां पे आइए देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड आपसे क्या कह रहा है। कह रहा है कि निम्न में से कौन सा संवैधानिक अधिकार है परंतु मूल अधिकार नहीं है। अब यहां पे क्वेश्चन आपको फंसाने का काम कर रहा है, आप फंसेंगे नहीं क्योंकि आप लोगों ने ऑलरेडी इस नेचर के क्वेश्चन को एक बार नहीं, दो बार नहीं, पचासों बार आप लोगों ने सॉल्व किया होगा। क्वेश्चन को पढ़िए, क्वेश्चन को समझिए। कह रहा है कि संवैधानिक अधिकार है। अब हम संवैधानिक अधिकार की बात करें तो क्या-क्या हमारे संवैधानिक अधिकार में आता है, हम इसी ऑप्शन से ही क्या करेंगे, एलिमिनेट करना सीखेंगे। ये भी हमारे पास एक कला होता है और ये बाय द टाइमिंग अगर हम इस आर्ट को जान जाते हैं तो हम क्वेश्चन ना भी आता हो एट दैट टाइम हम एलिमिनेट करना जान जाते हैं। कह रहा है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण, लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी की बात कर रहा है, ये तो हमारा फंडामेंटल राइट है ही है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है संवैधानिक अधिकार है परंतु मूलभूत अधिकार नहीं है, मूल अधिकार नहीं है। ये तो हमारा मूल अधिकार है ना, बिल्कुल है। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता की हम बात करते हैं। कह रहा है भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र आबाद संरक्षण का अधिकार, ये भी राइट हमारे पास है, ये भी हमारा फंडामेंटल राइट है। साथ ही साथ कह रहा है शांतिपूर्ण सम्मेलन का अधिकार, ये भी हमारा फंडामेंटल राइट है। अब हमारे पास लास्ट ऑप्शन बचा संपत्ति रखने का अधिकार।
आप सभी लोगों को पता है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के आर्टिकल नंबर ये कहां पे हुआ करता था, तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के आर्टिकल नंबर 19 में हुआ करता था, लेकिन बाय द टाइमिंग अब इनको कहां भेज दिया गया है, कैपिटल 300 ए, आर्टिकल 300 कैपिटल ए के अंतर्गत इनको क्या बना दिया गया है, इनको अब संवैधानिक अधिकार बना दिया गया है। किसको, संपत्ति रखने के अधिकार को। तो इस तरह से आप कुछ चीजों को एलिमिनेट करके भी क्या कर सकते हैं, आसानी से टैकल कर सकते हैं, आसानी से आंसर की मार्किंग कर सकते हैं। तो क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन के ही अकॉर्डेंस में आपका यहाँ पे आंसर आपके सामने फ्लैश हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसी नेचर के क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में कंटिन्यूअसली पूछे जा रहे हैं और उसी नेचर के क्वेश्चंस को मैं आप सभी लोगों के सामने लेकर के आ रहा हूं। यहां पे क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड यहां पे क्या कह रहा है, आप सभी लोगों ने देखा होगा reason and assertion based question आप सभी लोगों से कंटिन्यूअसली आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाने का काम किया जा रहा है। यहां पे क्या कहा जा रहा है, कह रहा है कथन संख्या एक की बात कर रहा है, राज्य की नीति के निदेशक तत्व, मींस कि directive principle of state policies की बात कर रहा है। जब जब हम डीपीएसपी की बात करेंगे तब तब हम जाएंगे आर्टिकल नंबर 36 से लेकर के आर्टिकल नंबर 51 के पास जाएंगे। पार्ट की बात करते हैं तो पार्ट नंबर 4 के पास जाएंगे। ये चीज आप यहां पे ध्यान रखते हुए चलिएगा। कह रहा है कि राज्य की नीति के निदेशक तत्व किस न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है। कह रहा है किसी न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, not enforceable by any court of law, किसी भी न्यायालय के द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है। कथन दो की अगर हम बात करते हैं, कथन दो कह रहा है राज्य की नीति के निदेशक तत्व देश के शासन में मूलभूत हैं। अब यहां पे बात को हमको देखना है, कह रहा है ऑप्शन ए कह रहा है दोनों कथन सही है, ऑप्शन बी कह रहा है दोनों कथन गलत है, ऑप्शन सी कह रहा है कथन संख्या एक सही है परंतु कथन दो गलत है, कथन दो सही है परंतु कथन एक गलत है। अब इसी नेचर के क्वेश्चन अगर आपके एग्जामिनेशन में आ जाए, ये ऑलरेडी 2013 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, RJs की अगर हम बात करते हैं, rajasthan judicial services examination की अगर हम बात करते हैं, वहां पे ऑलरेडी आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो उसी नेचर का यही क्वेश्चन क्या पता 2024 में अगर रिपीट हो जाए तो कितना मजा आएगा। अब आप क्वेश्चन के नेचर को समझिए, क्वेश्चन आपसे कहना क्या चाहता था। क्वेश्चन फिर हम रिपीट करते हैं क्योंकि आपके पास इस समय अप्रोप्रिएट टाइम है और इस अप्रोप्रिएट टाइम का आप यूटिलाइजेशन खूब धूमधाम से करिए। राज्य की नीति के, राज्य के नीति निदेशक तत्व किसी न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, यह बात 100% सही कही जा रही है, यह बात बिल्कुल गलत नहीं कही जा रही है। एक चीज आपको देखने के लिए मिल गया कि पहला बात जो कहा जा रहा है, पहली बात जो कही जा रही है वो बिल्कुल सही कही जा रही है। दूसरी बात की हम कहते हैं राज्य की नीति के निदेशक तत्व देश के शासन में मूलभूत है।
दूसरी बात भी सही है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए कि पहला सही है कि दूसरा सही है, तो आप क्या यहाँ पे मार्क करेंगे कि पहला सही है कि दूसरा सही है? तो यहाँ पे अब आप लोगों ने इतनी बार ऑब्जर्व कर लिया, अब आप लोगों को भी एक टेंटेटिव आइडिया मिल गया कि जो हमारा करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा वो ए वाला ही हमारा मार्क किया जाएगा, क्योंकि पहली बात भी जो कथन पहला कर रहा है वो भी बिल्कुल सही कर रहा है और कथन दो भी जो कर रहा है वो भी बिल्कुल सही कर रहा है इस क्वेश्चन के अकॉर्डेंस में। तो इसी नेचर के क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आप सभी लोगों से पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। आखिर में क्या कहना चाहता है क्वेश्चन नंबर फोर आप लोगों से? उच्चतम न्यायालय द्वारा वैकल्पिक विवाद निस्तारण प्रक्रियाओं तथा सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा 89 से संबंधित विधि घोषित की गई है। अब किस प्रकार की विधि है और क्या घोषित किया गया है, अब आइए इसको देखते हैं। दिनेश कुमार बनाम यूसुफ अली के मामले में यह जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है, कहा जा रहा था कि उच्चतम न्यायालय द्वारा वैकल्पिक विवाद निस्तारण की हम बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? एडीआर मैकेनिज्म की बात करते हैं, अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिजोल्यूशंस की जब जब हम बात करते हैं उसके लिए भी एक एक्ट बनाया गया है, एडीआर मैकेनिज्म 1996 का हमारे पास एक कानून है और उसी कानून की बात यहां पे की जा रही है। उच्चतम न्यायालय द्वारा वैकल्पिक विवाद निस्तारण प्रक्रिया तथा सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा सेक्शन 89 ऑर्डर 10 रूल 1 के पास जब हम जाएंगे तो पूरा का पूरा मामला हमारे सामने क्लियर हो जाएगा। इसी पे पूरा का पूरा हमारा मीडिएशन का कॉन्सेप्ट डिपेंड है। आउटसाइड कोर्ट में हम जाकर के किसी भी चीज को अगर सेटलमेंट करते हैं तो इसी सेक्शन 89 सीपीसी के ही अंतर्गत जाकर के करते हैं। ऑप्शंस को यहां पर देखिए, ऑप्शंस आपके सामने क्या-क्या प्रोवाइड किए गए हैं। ऑप्शन पहला कर रहा है दिनेश कुमार बनाम यूसुफ अली के मामले में, नहीं ऐसा तो इनके मामले में कुछ नहीं कहा गया था सेक्शन 89 ऑफ सीपीसी को लेकर के। ऑप्शन नंबर बी की बात करते हैं, एफकॉन इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड बनाम चेरियन बर्की कंस्ट्रक्शन कंपनी के मामले में। हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन भी है सी वाला, बिमलेश बनाम न्यू इंडिया इंश्योरेंस कंपनी के मामले में। ऑप्शन डी भी है हमारे पास, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक बनाम बी नोबेल कुमार के मामले में। यहां पे जो हमारा करेक्ट आंसर दोस्तों मार्क किया जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर के अकॉर्डेंस में, ये हमारा बी वाला यहां पे करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा। तो सीपीसी से रिलेटेड इस नेचर के भी क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में कंटिन्यूअसली पूछे जा सकते हैं जो कि केस लॉ बेस्ड हैं। अब ये केस लॉ बेस्ड आपके सामने क्वेश्चन आप लोगों ने देखा। अब आगे चलते हैं। देखिए, जैसा कि मैंने आप सभी लोगों से वादा किया था कि दोनों लैंग्वेजेस में मैं क्वेश्चन लेकर के आऊंगा, एज यूजुअल दोनों लैंग्वेजेस में मैं आप सभी लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूं। जैसे कि अभी आप लोगों ने हिंदी में PREVIOUS YEAR PAPER को देखा, सेम उसी मैनर में आप यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेजेस में देख रहे हैं। The Supreme Court has held right to fly the national flag with respect and dignity as a fundamental right of every citizen within the meaning of article number 19 clause 1A. The Constitution of India in the case of, किस केस में कहा गया था? तो मैंने आप सभी लोगों से बताया था कि ये Kesavananda Bharati versus state of Kerala के मामले में नहीं कहा गया था।
फिर Abhay Singh versus state of Uttar Pradesh के मामले में भी नहीं कहा गया था। यह बात किसमें कहा गया था? तो union of India versus Naveen Jindal का एक मामला था और इसी मामले में इस केस को अपहेल्ड किया गया था और इसी में कहा गया था आप विथ ड्यू रिस्पेक्ट के साथ आप झंडे को होस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं। कह रहा है विच, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा जल्दी जल्दी कर रहा हूं क्योंकि ऑलरेडी मैंने हिंदी में इसके लिए टाइम ले लिया है। मैं रीड कर रहा हूं जो भी हमारे कैंडिडेट्स इंग्लिश में देखना चाहते हैं उनके लिए। Which of the following is a constitutional right but not a fundamental right. Already आप लोगों ने ऑप्शंस को भी देख लिया। ऑप्शन ए कर रहा है protection of life and personal liberties की बात करता है। ऑप्शन बी कर रहा है right to move freely throughout the territory of India की बात कर रहा है। ऑप्शन सी जो कह रहा है राइट टू असेंबल पीसफुली की बात कर रहा है। और ऑप्शन डी कह रहा है कि राइट टू होल्ड प्रॉपर्टी की बात कर रहा है। ये कहां चला गया है? 300 capital A of constitution of India के अंतर्गत ये चला गया है। और ये हमारा क्या हो गया है, अभी हमारा फंडामेंटल राइट न हो करके अभी हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बन चुका है। तो इस नेचर के भी क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड की हम बात करते हैं। कर रहा है स्टेटमेंट नंबर वन की अगर हम बात करते हैं या फिर स्टेटमेंट नंबर टू की बात करते हैं, directive principle of state policy are not enforceable by in the court. Definitely बात सही कहा जा रही है कि जो हमारा directive principle of state policy होता है इसको हम कभी भी इन्फोर्सिएबल नहीं कर सकते हैं कोर्ट ऑफ लॉ में जाकर के। सेकेंड स्टेटमेंट की हम बात करते हैं, directive principles of the state policy are fundamental in the governance of the countries की बात कर रहा है। ये भी बात बिल्कुल सही कर रहा था। तो दोनों को अगर हम देखते हैं तो both the statement are true यहां पे कही जा रही थी। ये इंग्लिश वाला क्वेश्चन आपका हो गया। फोर्थ क्वेश्चन की हम बात कर रहे थे, the Supreme Court of India has laid down the law relating to the alternative dispute resolution processes की अगर हम बात करते हैं, सीपीसी की बात करते हैं, सेक्शन नंबर 89 की बात करते हैं, ऑर्डर 10 की बात करते हैं, रूल 1 की बात करते हैं, तो पूरा का पूरा मैकेनिज्म हमको क्या देता है, मैकेनिज्म देता है कि सेटलमेंट आउटसाइड दी कोर्ट की बात करते हैं। और ये कहां पे हमको देखने के लिए मिलता था, तो जो हमारा Afcons infrastructure limited versus Cherian Varkey constructions and company का मामला था, इसी के अंतर्गत ये फॉल कर रहा था। तो चारों के चारों आपने हिंदी में देखा क्वेश्चन, चारों के चारों आपने इंग्लिश में देखा। नेक्स्ट क्वेश्चन के पास चलते हैं। अब जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आप सभी लोगों के सामने फ्लैश कर रहा है स्क्रीन पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आप सभी लोगों से क्या कहना चाहता है, कह रहा है सिविल प्रक्रिया संहिता के आदेश 32 नियम 9 के अंतर्गत एक अवयस्क के बाद के वाद मित्र को हटाया जा सकता है। अब एक अवयस्क का जो वाद मित्र है किस कारण से हटाया जा सकता है, अब सभी के सभी कारणों को हम पढ़ेंगे तो हमको एक कारण मिल जाएगा कि किस कारण की वजह से उसको हटाया जा रहा है। ऑप्शन ए की अगर हम बात करते हैं, यदि वाद के लंबित रहने के दौरान वह भारत के भीतर निवास करना छोड़ देता है।
भारत के भीतर निवास करना ही छोड़ देता है। सीपीसी से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहा है और ऑर्डर नंबर 32 से आपको पता होना चाहिए कि ऑर्डर दे रखा है हमारे सीपीसी के अंतर्गत, रूल दे रखा है हमारे सीपीसी के अंतर्गत, साथ ही साथ सेक्शन भी दे रखा है सीपीसी के अंतर्गत। यहां पे जो ऑप्शन दे रहा है, पहला ऑप्शन आपने देख लिया। दूसरे ऑप्शन की बात करते हैं, जहां उसका हित अवयस्क के हित के प्रतिकूल हो जाता है, ऑप्शन नंबर बी आपने देख लिया। ऑप्शन सी आप देखिए, जहां वह अपना कर्तव्य नहीं करता है, और ऑप्शन डी कर रहा है उपरोक्त में से किसी भी कारण पर। तो यहां पे जो इसका करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा, अगर क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की बात करते हैं तो यहां पे इसका जो अप्रोप्रिएट आंसर होगा वो दोस्तों डी वाला ही इसका अप्रोप्रिएट आंसर मार्क किया जाएगा। इस क्वेश्चन के अकॉर्डेंस में सिक्स, क्या कहते हैं, जो आदेश इसका 32 दिया है, नियम 9 दिया है, इसके अंतर्गत जो हमारा डी वाला ऑप्शन होगा यही करेक्ट आंसर यहाँ पे मार्क किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। सभी के सभी क्वेश्चन कहीं ना कहीं आपको अब सीपीसी से, civil procedure code 1908 से रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल रहा है। तो इससे एक आपको एक आइडिया भी लग जा रहा होगा कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन हमारे प्रीवियसली एग्जामिनेशन में पूछा गया है, हमारे सीपीसी से कितना नंबर ऑफ क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ipc से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो एक टेंटेटिव आइडिया भी मिलता जाता है जब आप PREVIOUS YEAR PAPER को कंटिन्यूअसली सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। कह रहा है कि सिविल प्रक्रिया संहिता में एक पक्षीय डिक्री के अपास्त किया जा सकता है। जो एक पक्षीय डिक्री होता है उसको किस तरह से अपास्त किया जा सकता है, तो उसके लिए आपको डायरेक्ट ऑर्डर आपको याद होने चाहिए, डायरेक्ट आपको रूल याद होने चाहिए, तभी आप इस नेचर के क्वेश्चन को कर सकते हैं, अन्यथा इस टाइप के क्वेश्चन को आप टच नहीं करिए, क्योंकि आपको ये चीजें मेमोराइज होनी चाहिए। अगर सीपीसी में आप हाथ लगा रहे हैं और ऑर्डर से और रूल से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहा है तो आपको टू द पॉइंट ये चीज मेमोराइज होनी चाहिए। अब देखिए साफ साफ वो बता दिया है कि एक पक्षीय डिक्री को अपास्त किया जा सकता है। तो ये जो एक पक्षीय डिक्री की अपास्त की अगर हम बात करते हैं तो डेफिनेटली आपको ऑर्डर नंबर 9 और रूल नंबर 13 के अंतर्गत आपको देखने के लिए मिलता है। हमें इन सभी में घूमने की आवश्यकता ही नहीं है। जो हमारा करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा वो सी वाला यहाँ पे डायरेक्टली मार्क किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं। आखिर में ये क्या कहना चाहता है क्वेश्चन नंबर सेवन? कह रहा है कि प्रतिग्रहण की संसूचना प्रतिग्रहिता के विरुद्ध तब संपूर्ण हो जाती है। कब इसको संपूर्ण मानी जाती है, कब ये संपूर्ण हो जाती है, इसको भी हमें देखने की आवश्यकता है। कह रहा है ज्यों ही प्रतिग्रहिता द्वारा प्रतिग्रहण किया जाता है। अब आप देख सकते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 भी यहां पे डायरेक्ट इन्वॉल्व हो गया। अब इससे भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा था। अभी आप कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो किए हैं, अभी आपने सीपीसी को देखने का काम किया है और देन आफ्टर आपके पास क्या आ जा रहा है, देन आफ्टर आपके पास इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आ जा रहा है। तो इसी नेचर के क्वेश्चन आपसे कंटिन्यूअसली आपको मिलेंगे। ये नहीं कि एक फ्लो में चल रहा है कि अगर सीपीसी चल रहा है तो सीपीसी ही चलेगा, सीआरपीसी चल रहा है तो सीआरपीसी ही चलेगा, ऐसा नहीं होने वाला है। नेक्स्ट ऑप्शन दे रहा है जब वह प्रस्थापक के प्रति पारेषण के अनुक्रम में कर दी जाती है। ऑप्शन सी कह रहा है कि जब वह प्रस्थापक के ज्ञान में आ जाती है। तो जो ये क्वेश्चन कह रहा है उसके अकॉर्डेंस में इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट माना जाएगा, सी माना जाएगा। क्वेश्चन को फिर आप रिपीट करिए, ध्यान से क्वेश्चन को देखिए। किसकी बात कह रहा था? प्रतिग्रहण की संसूचना की बात कर रहा था। किससे कह रहा था? तो इसी प्रतिग्रहिता से कह रहा था। कह रहा था उसके विरुद्ध तब संपूर्ण हो जाती है। कब उसके विरुद्ध संपूर्ण हो जाती है? जब वह प्रस्थापक के ज्ञान में आ जाती है। तो क्या मान लिया जाता है? तब वह संपूर्ण मान लिया जाता है। जैसे क्वेश्चन कर रहा है, क्वेश्चन का आधा डॉट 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 पार्ट ये वाला आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जब आपको इसके साथ लगा करके पढ़ेंगे तो आपको एक रिलेशनशिप आपको यहां पर देखने के लिए मिलेगा और यही रिलेशनशिप आपके एग्जामिनेशन में काम आएगा। इसी तरह से आप इस्तेमाल करेंगे अगर एट दैट टाइम आपको क्वेश्चन नहीं समझ में आता है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट यहां पे क्या आपसे कहना चाहता है, कहना चाहता है क्वेश्चन नंबर एट देखिए, कह रहा है कि ऐसा करार जो अप्राप्तव्यय से भिन्न किसी व्यक्ति के अवरोधार्थ हो। किसकी बात कर रहा है? इनकॉम्पिटेंट की बात कर रहा है, अप्राप्तव्यय की बात कर रहा है, इनकॉम्पिटेंट नहीं, अप्राप्तव्यय जो माइनर है उस माइनर के बारे में यहां पे बात किया जा रहा है। तो माइनर के साथ अगर कर रहे हैं ऐसा करार जो अप्राप्तव्यय से भिन्न किसी व्यक्ति के अवरोधार्थ होता है, उस करार को हम कौन सा करार मानते हैं? तो इस नेचर के करार को हम वाइड एब इनिशियो मानते हैं। क्या कहते हैं इसको? अगर इंग्लिश में कहेंगे तो शून्य, हिंदी में कहेंगे तो शून्य करार कहेंगे और इंग्लिश में कहेंगे तो वाइड एब इनिशियो कहा जाएगा। मीन्स कि शुरुआत से ही इस प्रकार की चीजों को हम क्या मानते हैं? शुरुआत से ही इस प्रकार की चीजों को हम शून्य मानते हैं। वो अगर शून्य करणीय की हम बात करते हैं तो इसको इंग्लिश में वाइड एबल कहते हैं। क्या कहते हैं? तो voidable at the option of the parties की बात करता है। लेकिन जहां पे हम शून्य मान लेते हैं, शुरुआत से ही शून्य भैया, उसका वजूद ही नहीं है। तो इस नेचर के भी क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछे जा रहे हैं अगर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट को टच किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन की हम बात करते हैं। उपनिहिति वह व्यक्ति है। उपनिहिति हम किसको कहते हैं? कौन सा ऐसा व्यक्ति होता है जिसको हम उपनिहिति कहते हैं? तो उपनिहिति वह व्यक्ति होता है जिसको माल परिदत्त किया जाता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, सिंपल सा इसका ऑप्शन भी आपके सामने दे रखा है कि उपनिहिति वह व्यक्ति होता है जिसको हम क्या करते हैं, माल परिदत्त किया जाता है, उसको हम क्या मान लेते हैं, उसको हम उपनिहिति कहते हैं। यही इसका ए वाला ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की।
कह रहा है रायलैंड बनाम फ्लेचर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट माना जाता है। जब जब हम इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की बात करते हैं, रायलैंड वर्सेस फ्लेचर की अगर हम बात करते हैं, रायलैंड बनाम फ्लेचर के मामले में प्रतिपादित कठोर दायित्व, स्ट्रिक्ट लायबिलिटीज की बात की जा रही है, सामान्य दायित्व की बात नहीं कही जा रही है। कठोर दायित्व का सिद्धांत लागू नहीं होता है। किसके ऊपर लागू नहीं होता है? जब नुकसान ईश्वरीय कृत्य के कारण हुआ हो। भाई एक्ट ऑफ गॉड है, अगर ओ माय गॉड आपने देखा था, एक्ट ऑफ गॉड के अंतर्गत अगर कोई चीज हो रहा है तो इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी हम कठोर दायित्व, स्ट्रिक्ट लायबिलिटी को मानने के लिए जिम्मेदार हम नहीं है। भैया भूकंप आ गया, मैं क्या कर सकता हूं, ये स्ट्रिक्ट लायबिलिटी के अंतर्गत लागू नहीं होगा। जो इसका करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के अंतर्गत, उसका correct option option number A होगा। लेकिन हमें और भी तीन ऑप्शंस हैं, इन तीन ऑप्शंस को भी हमें देखने की आवश्यकता है। ऑप्शन नंबर बी कह रहा है जब नुकसान किसी अजनबी के सदोष कृत्य के कारण हुआ हो, ये नहीं होगा। जब नुकसान वादी के स्वयं की गलती के कारण हुआ हो, ये भी नहीं होगा। उपरोक्त सभी, ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा। जो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका मार्क किया जाएगा टेन का, वो ए वाला किया जाएगा। ये इंपॉर्टेंट लैंडमार्क जजमेंट है, रायलैंड बनाम फ्लेचर का मामला। देखिए, जैसा कि मैंने आप सभी लोगों से कहा था कि दोनों लैंग्वेजेस में मैं क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए लेकर के आऊंगा, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। तो यहाँ पे फिर मैं इंग्लिश में क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए लेकर के आ रहा हूं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि under order 32 rule 9 of the code of civil procedure a next friend of a minor can be removed. कैसे नेक्स्ट फ्रेंड को हम रिमूव कर सकते हैं माइनर के? तो मैंने आप लोगों से ऑलरेडी बता दिया था, for any of the above reason, किसी भी एक कारण से हम लोग क्या कर सकते हैं, उसके, उसको यहां से रिमूव किया जा सकता है। ऑप्शंस जो दे रखे हैं इन्हीं ऑप्शंस को हमें रीड आउट करना है। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 6 की अगर हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 क्या कर रहा है, in the code of civil procedure and ex parte decree can be set aside. Ex parte जो डिक्री होता है इसको कैसे सेट असाइड किया जा सकता है, तो आप लोगों को मैंने ऑलरेडी बताया था कि अंडर ऑर्डर 9 रूल 13 के बारे में मैंने आप सभी लोगों को बताया था और इसी के अंडर ये सारा का सारा काम होता है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की। क्वेश्चन नंबर 7 आपसे क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 7 कह रहा है the communication of an acceptance is complete as against the acceptor. कैसे ये माना जाएगा कि ये कंप्लीट हो गया है? तो मैंने आपको एट दैट टाइम ही बताया था, when it comes to the knowledge of the proposer, जैसे ही वो उसके संज्ञान में, जैसे ही वो उसके नॉलेज में आ जाएगा, वैसे ही हम मान लेंगे कि हाँ ये कम्युनिकेशन क्या हो गया है, कंप्लीट हो गया है। क्वेश्चन नंबर 8 की अगर हम बात करते हैं, कह रहा है an agreement in restraint of the marriage of, of, of any person other than a minor is, ये क्या होगा, इसको हम लोग वाइड मानेंगे। क्या मानेंगे? इसको हम लोग वाइड एब इनिशियो मानेंगे। रिस्ट्रेंट कर रहा है, किसमें अवरोध पैदा कर रहा है? मैरिज में जाकर के रिस्ट्रेंट पैदा कर रहा है, तो इसको हम क्या मानेंगे? ये वाइड माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 9 की बात करता है, bailee is a person. Bailee हम किसको कहते हैं? तो बेली हम उसी को कहते हैं to whom the goods are delivered, जिसको हम लोग गुड्स क्या करते हैं? डिलीवर्ड करते हैं, उसी को हम बेली कहते हैं। ये दो कॉन्सेप्ट होता है, बेली और बेलर का कॉन्सेप्ट होता है। क्वेश्चन नंबर 10 की हम बात करते हैं, the rule of the strict liability propounded in the case of Ryland versus Fletcher is not applicable. ये किसके अंतर्गत एप्लीकेबल नहीं होता है? तो ऑप्शन नंबर ए दे रहा है when the damages is due to the this measure. अगर प्राकृतिक आपदा के कारण कोई चीज हो जाता है तो उस पर हमारा रायलैंड वर्सेस फ्लेचर का मामला अप्लाई नहीं करता है। तो इस प्रकार के सभी के सभी क्वेश्चंस को मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर के आता रहूंगा और इसी तरह से सॉल्व कराता रहूंगा। अगर आप लोगों को ये सेशन अच्छा लग रहा है तो आप जरूर हमें कमेंट करके बताएं, हम इसका पार्ट 2 जरूर लेकर के आएंगे और इसी प्रकार के पूरे के पूरे एनर्जी के साथ आप सभी लोगों के सामने हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में क्वेश्चन को सॉल्व कराएंगे। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियोस में एक नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।